हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियो देखने के लिए नमस्कार दोस्तो यूर हेल्थ डॉक्टर में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है दोस्तो आज ही आप हमारे चैनल लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेर कीजिए अंजीर के अनेकों फायदे में अंजीर, अस्तमा, मुझ के छाले, स्वेत प्रदर, मदुमे, मुहासे, हड़ी और अन्य रोग विकार के लिए बहुती फायदे मंद होती है केलशियम तता विटामिन से भरपूर, अंजीर एक सकती वर्दक पॉश्टिक फल माना जाता है देखने में गूलर की तरह लगने वाला अंजीर, लोग ताजे फल और सूखे मेवे के रूप में इसको खाते हैं लोग इसके सूखे फल के टुकडे करके या पीस कर दूद और चीनी के साथ खाते हैं यह एक ऐसा फल है जिससे ना केवल जैम बनता है बलकि इसे मिलाकर अनेक तरह के वेंजन भी बनाय जाते हैं विस्व के सबसे पुराने फलों में से एक है अनजीर, रसीला और गुदेदार फल होता है देश के विविन भागों में अनजीर के वरिक चुगाय जाते हैं इसके अलावा अरब और दूसरे देश में भी अनजीर मंगाय जाते हैं गर्मियों में ज़्यादा उगने वाले इस फल को सूखे फलों के रूप में अधिक समय तक सुरक्षित रखा जा सकता है शुरुआत में अनजीर के फल हरे होते हैं लेकिन पक जाने के बाद यह लाल और आस्मानी हो जाते हैं दोस्तो अनजीर जुखाम और फेपड़ों के रोगों में लाबकारी होता है जिन लोगों को दमा हो जिसमें कफ बलगम निकलता हो उसमें अनजीर खाना गुणकारी होता है आईए हम इसके और भी विभिन प्रकार के फाइदों के बारे में जानती है पहला फायदा कैलसियम होने की वज़े से अंजीर खाने से हड्डियों को सकती मिलती है दूसरा मुँ के छाले होने पर अंजीर की पत्तियों को जलाकर भस्म बनाकर पीस कर मुँ में लगाने से छाले जल्दी ठीक हो जाते है तीसरा मदु में रोग में अन्य फलो की तुल्ना में अंजीर का सेवन बहुती लापकारी होता है चौथा फायदा अंजीर को कुछ घंटे तक पानी में डाल का रखे और रोजाना उसे चबा कर खाने से रक्त विकार से उत्पन मुहा से दूर होती है पांच्वा फायदा अस्थमा रोगी को परति दिन दो-तीन अंजीर खाने से बहुत लाब होता है अंजीर कफ को निकालता है इवं अस्थमा को ठीक करता है चटा फायदा शारेरिक शक्ती का विकास करता है अंजीर को दूद में उबाल कर सुबह साम सेवन करना चाहिए साथवा फायदा अंजीर खाने से कोशिकाएं स्वस्त रहती हैं और दिल की बीमारी का खत्रा खत्म होता है आठवा फायदा रात के समय दो तीन अंजीर खाकर उपर से दूद पीने से कब्ज में राहत मिलती है और सुबह जल्दी पेट साफ होता है अंजीर को दूद में उबाल कर भी सेवन आप कर सकते हैं नौवा फायदा रक्त विकार से उत्पन फेपड़े फुंसियों को दूर करने के लिए अंजीर के साथ बदाम को उबाल कर उसमें मिलाकर खाने से फोड़े फुंसियां दूर होती हैं दसवा फायदा सूखे अंजीरों को पानी मोबाल कर पीस कर लेप बनाए इस लेप को गले पर लगाने से अनेक प्रकार के रोग विकार नश्ट हो जाते हैं तो दोस्तो आज हमने आपको अंजीर के दस विवन प्रकार के फायदा